नमस्कार दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और आज हम लोग बात करने वाले हैं Excel को रीसेट करने का। ठीक है, default setting में रीसेट करने के लिए उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे सर्च बार में आपको टाइप करना पड़ेगा एडिट। आप यहाँ पे टाइप करोगे ना, देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन आ जाता है रजिस्ट्री एडिट का। ठीक है, आप इसको जो है ओपन कर लेंगे। करंट यूजर पे जो है आपको क्लिक करना पड़ेगा, इस करंट यूजर पे क्लिक करेंगे और यूजर पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट आपको जाना है सॉफ्टवेयर पे। कहाँ जाना है? सॉफ्टवेयर पे। ये सॉफ्टवेयर पे क्लिक करेंगे और सॉफ्टवेयर पे जाने के बाद अभी कौन सा सॉफ्टवेयर के अंदर देखिए माइक्रोसॉफ्ट है और माइक्रोसॉफ्ट पे यहाँ पे जाके क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक किया तो माइक्रोसॉफ्ट के अंदर आपको जाना है। कहाँ जाना है? या ऑफिस पे। ऑफिस पे आ गए और ऑफिस के अंदर जब भी आप आएंगे यहाँ पे एक ऑप्शन आता है सिस्टम। ठीक है, यहाँ पे जो सिस्टम पे क्लिक किया और सिस्टम पे क्लिक करने के बाद कि कहाँ पे जाना है, यहाँ पे Excel को रीसेट कर रहे हैं हम लोग, तो Excel पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद क्या करेंगे, इस Excel को राइट क्लिक करके इसको क्या करेंगे, डिलीट कर देंगे। ठीक है, जैसे ही आप डिलीट कीजिएगा, इसको यस किया और डिलीट किया, उसके बाद इसको क्लोज कर दिया। अब जब भी आप Excel खोलोगे ना यहाँ पे, तो देखिए Excel जब भी खोलेंगे तो ये जो आपको पूरा न्यू जैसा मिलेगा, इसमें कुछ भी पहले का सेटिंग नहीं, ये जो है पूरा न्यू का सेटिंग मिल जाएगा आपका। इसमें कुछ भी कीबोर्ड काम नहीं कर रहा था या आपका कुछ बटन फंक्शन काम नहीं कर रहा, तो वो सारा चीज़ इसमें जो है ऑटोमेटिक काम करने लगेगा और ये आपको पूरा न्यू का न्यू जैसे आप फ्रेश इंस्टॉल करते हुए इसका माइक्रोसॉफ्ट Excel बन जाएगा। ओके।